Welcome back students. BA program के semester 4 में बेटा एक पेपर है आपका anya gadya vidhayen के नाम से, उसी में आपका पाठ है जो कि श्रीलाल शुक्ल जी का निबंध है अंगद का पांव। आज के वीडियो में हम इसे ही करेंगे और साथ में लेखक का परिचय लेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि व्यंग्य क्या होता है, व्यंग्य की क्या विशेषताएं होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं लेखक श्रीलाल शुक्ल जी के बारे में। तो श्रीलाल शुक्ल जी का जन्म हुआ 31 दिसंबर सन 1925 को और मृत्यु इनकी हुई 28 अक्टूबर सन 2011। लखनऊ जनपद के कथा साहित्य में, लखनऊ जनपद में जो इनके टाइम का जो भी कथा साहित्य था, समकालीन कथा साहित्य का मतलब होता है इनके समय का जो भी कथा साहित्य था, उसमें ये बहुत ही उद्देश्यपूर्ण व्यंग्य लेखन के लिए विख्यात रहे, मतलब कि पर्पसफुल व्यंग्य लिखा करते थे ये। और ये व्यंग्य लेखन के लिए ही प्रमुख विख्यात साहित्यकार भी रहे अपने टाइम के। 1947 में इन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से स्नातक किया था, यानी कि ग्रेजुएशन किया था। 1949 में ये राज्य सिविल सेवा में नियुक्त हो गए थे और 1983 तक यहाँ पर इन्होंने अपनी सेवाएं दी और वहां से ही ये सेवानिवृत्त हुए थे। राज्य सिविल सेवा मतलब कि यूपीपीएससी में ये नियुक्त रहे थे बेटा। विधिवत लेखन की शुरुआत इन्होंने की 1954 से, यानी कि जब ये सर्विसेज में आ गए उसके भी 5 साल बाद इन्होंने प्रॉपर लेखन शुरू किया था। इनका पहला जो प्रकाशित उपन्यास था वो था सोनी घाटी का सूरज, जो कि 1957 में प्रकाशित हुआ था। और इनका पहला प्रकाशित व्यंग्य था अंगद का पांव, जो कि इन्होंने 1958 में लिखा था और जिसे आपके सिलेबस में शामिल किया गया है और जिसे हम आज पढ़ेंगे। स्वतंत्रता के बाद के भारत के ग्रामीण जीवन की मूल्यहीनता को परत दर परत उघाड़ने वाले उपन्यास राग दरबारी के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था बेटे। इस उपन्यास पर बाद में दूरदर्शन पर एक धारावाहिक भी बना था, उसका भी निर्माण हुआ था। तो एक इनका प्रसिद्ध उपन्यास रहा है यह राग दरबारी, जिसमें इन्होंने गांव में जो धीरे-धीरे लोगों के जो वैल्यूज खत्म हो रहे थे उस पर व्यंग्य किया हुआ था। 2008 में इनको पद्म भूषण पुरस्कार मिला। एक लेखक के रूप में श्रीलाल शुक्ल ने ब्रिटेन, जर्मनी, पोलैंड, सूरीनाम, चीन, युगोस्लाविया जैसे बड़े-बड़े देशों की यात्रा करके भी भारत को रिप्रेजेंट किया था बेटे। इनके व्यक्तित्व की बात कहें तो सहज थे लेकिन सतर्क रहा करते थे, विनोदी थे लेकिन विद्वान थे, सबके साथ हंसी मजाक करते थे लेकिन स्कॉलर थे, अनुशासन प्रिय थे लेकिन अराजक थे, यानी कि ये अनुशासन इन्हें पसंद था लेकिन हमेशा ही अनुशासन में नहीं रहते थे, कभी-कभी अनार्किस्ट भी हो जाया करते थे। साथ ही ये अंग्रेजी, संस्कृत और Hindi भाषा के विद्वान थे। संगीत के शास्त्रीय और सुगम दोनों पक्षों के रसिक मर्मज्ञ थे, इनको दोनों ही पक्षों की जानकारी थी। कथाक्रम समारोह था उसकी समिति के अध्यक्ष भी रहे ये।
गरीबी झेली इन्होंने, संघर्ष किया, मगर उसके विलाप से लेखन को नहीं भरा। इनका मतलब ये बहुत गरीबी भी इन्होंने झेली, बहुत संघर्ष भी किया, लेकिन इनके लेखन में उसका विलाप देखने के लिए नहीं मिलता है। नई पीढ़ी भी इनको काफी पढ़ती है और नई पीढ़ी को भी ये सबसे ज्यादा समझने और पढ़ने वाले वरिष्ठ रचनाकारों में से एक है ये। स्पष्ट वक्ता रहे अपने टाइम पर, व्यवस्था पर करारी चोट करने वाली इनकी जो रचना थी राग दरबारी, इसे ऐसी रचनाएं इन्होंने Hindi साहित्य को दी। इनके रचना कर्म की अगर बात की जाए बेटा, तो इन्होंने दस उपन्यास लिखे, चार कहानी संग्रह लिखे, नौ व्यंग्य संग्रह लिखे, दो विनिबंध लिखे। विनिबंध क्या होते हैं हम अभी चर्चा कर लेंगे थोड़ी देर में बेटा। आलोचना पुस्तक लिखी एक, इसके अलावा भी बहुत कुछ ये लिखते रहे। इनका पहला उपन्यास सूनी घाटी का सूरज उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ था और इनका सबसे पका, जो सबसे ज्यादा पॉपुलर रहा उपन्यास राग दरबारी, ये उन्नीस सौ अड़सठ में छपा था। राग दरबारी का बेटा इतना पॉपुलर हुआ था कि पंद्रह भारतीय भाषाओं के अलावा अंग्रेजी में भी इसका अनुवाद हुआ था। राग दरबारी शीला शुक्ल का आखिरी उपन्यास था। इनकी प्रसिद्ध रचनाएं जो है मानी जाती हैं वो है सूनी घाटी का सूरज, जो कि इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में लिखी। इसके अलावा अज्ञातवास, राग दरबारी, आदमी का जहर, सीमाएं टूटती हैं, मकान, पहला पड़ाव, विश्रामपुर का संत, बब्बर सिंह और उसके साथी, राग विराग, यह घर मेरी नहीं, सुरक्षा और अन्य कहानियां, इस उम्र में दस प्रतिनिधि कहानियां इनकी प्रसिद्ध व्यंग्य रचनाएं हैं बेटा। इसके अलावा अंगद का पांव, यहाँ से वहां, ये श्रेष्ठ व्यंग्य रचनाएं हैं इनकी। इसके अलावा उमराव में कुछ दिन, कुछ जमीन में कुछ हवा में, आओ बैठ लें कुछ देर, अगली शताब्दी का शहर, जहालत के पचास साल, खबरों की जुगाली, आलोचना, अज्ञेय कुछ रंग और कुछ राग, इन्होंने आलोचना लिखी अज्ञेय पर। ये सब इनकी रचनाएं रही हैं बेटा। इनके विनिबंध माने जाते हैं भगवती शरण वर्मा, जो कि उन्नीस सौ नवासी में इन्होंने लिखा, और दूसरा अमृतलाल नागर। इनके निबंध संग्रह हैं अंगद का पांव, यहाँ से वहां, मेरी श्रेष्ठ व्यंग्य रचनाएं, कुछ जमीन पर कुछ हवा में, आओ बैठ लें कुछ देर, अगली शताब्दी का शहर और शब्दों की जुगाली, ये इनके प्रसिद्ध निबंध संग्रह रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने जो उपन्यास लिखे थे उनमें सूनी घाटी का सूरज, अज्ञातवास, राग दरबारी, आदमी का जहर, सीमाएं टूटती हैं, मकान, पहला पड़ाव, विश्रामपुर का संत, अंगद का पांव, यहाँ से वहां, उमराव नगर में कुछ दिन, ये इनके उपन्यास रहे बेटा। कहानी संग्रह था इनका यह घर मेरा नहीं है, सुरक्षा तथा अन्य कहानियां इस उम्र में। साथ में इन्होंने बाल साहित्य भी लिखा बेटे, बड़बड़ सिंह और उसके साथी। इनकी भाषा शैली की बात की जाए तो बहुत ही अद्भुत इनकी भाषा शैली रही है। मिथकीय शिल्प रहा है और देशी मुहावरों का इस्तेमाल करते हुए इन्होंने रचना कर्म किया है।
इनका राग दरबारी व्यंग्य है या उपन्यास है, इस बात पर विवाद चलता रहता है बेटा, हालांकि एक श्रेष्ठ रचना है। और विश्रामपुर का संत को स्वतंत्र भारत में सत्ता के खेल की सशक्त अभिव्यक्ति तक कहा गया। ये कहा गया कि विश्रामपुर का जो संत इन्होंने जो लिखा है, ये जो भारत में आजादी के बाद सत्ता का जो खेल चलता है उसी की अभिव्यक्ति इन्होंने इसमें की है। राग दरबारी को आज भी अगर कोई पढ़ता है तो उसको इसके पात्र अपने आसपास नजर आते हैं, यानी कि बहुत ही प्रासंगिक ये इनका उपन्यास है। शुक्ल जी ने जब इसे लिखा था तब एक तरह की हताशा चारों तरफ नजर आ रही थी बेटा। तब चारों तरफ लोग निराश हो रहे थे कि आजादी मिल भी गई तो क्या हमने ऐसी आजादी की कल्पना नहीं की थी, ऐसा था, लोगों का मोह भंग हो रहा था। ऐसे निराशा भरे माहौल में उन्होंने समाज की विसंगति को चुटीली शैली में व्यंग्य के रूप में प्रस्तुत किया था। ग्रामीण परिवेश की बात की जाए तो इनकी रचनाओं का एक बड़ा हिस्सा गांव के जीवन से संबंध रखता है। ग्रामीण जीवन के व्यापक अनुभव और लगातार परिवर्तित होते परिदृश्य को इन्होंने बहुत ही गहराई से विश्लेषित किया है। इनके साहित्य की मूल पृष्ठभूमि ग्राम समाज है, यानी कि इनका अगर देखा जाए तो बेसिक इनका ग्राम समाज है, लेकिन शहर की भी छवियां इनके साहित्य में देखने के लिए मिलती हैं। व्यंग्य किस किस प्रकार के लिखे इन्होंने? सामाजिक व्यंग्य लिखे, शैक्षिक व्यवस्था पर व्यंग्य लिखे, राजनीतिक व्यवस्था पर व्यंग्य लिखे इन्होंने और समसामयिक स्थितियों पर भी व्यंग्य लिखे। इनको पुरस्कार की बात करें तो पुरस्कार इनको उन्नीस सौ उनहत्तर में साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला। बयालीस साल बाद इनको इसके फिर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। इनको बिरला फाउंडेशन का व्यास सम्मान दिया गया। यश भारती और पद्म भूषण पुरस्कार भी इनको पद्म भूषण पुरस्कार भी मिले और सन 2008 में इनको पद्म भूषण पुरस्कार मिला था। 28 अक्टूबर सन 2011 को, जो कि दिन शुक्रवार था, सुबह साढ़े ग्यारह बजे सहारा अस्पताल में छियासी वर्ष की आयु में श्रीलाल शुक्ल जी का निधन हो गया बेटे। इनकी रचना जो है अंगद का पांव हमारे सिलेबस में शामिल की गई है। ये एक व्यंग्य है। व्यंग्य क्या होता है ये हम जानेंगे। व्यंग्य साहित्य की एक विधा होती है जिसमें उपहास यानी किसी का मजाक बनाना, मजाक और इसी क्रम में आलोचना का प्रभाव रहता है, आलोचना की जाती है। यूरोप में डिवाइन कॉमेडी दांते की लैटिन में लिखी किताब को मध्यकालीन व्यंग्य का महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है, जिसमें तत्कालीन व्यवस्था का मजाक उड़ाया गया था। साथ में बेटा आप एक बहुत ही बारीक सी चीज समझ सकते हैं कि व्यंग्य को व्यंग्य बाण कहा जाता है, यानी कि व्यंग्य उसी प्रकार अटैक करता है, उसी प्रकार घायल करता है जैसे कोई बाण करता है। बाण यानी कि तीर। Hindi में जो बहुत ही प्रमुख व्यंग्यकार माने जाते हैं उनमें हरिशंकर परसाई जी हैं और श्रीलाल शुक्ल जी हैं। व्यंग्य एक साहित्यिक युक्ति है जिसमें वक्ता, वक्ता यानी कि बोलने वाला यानी कि लेखक भी हो सकता है, उपहास या उपहास करने के लिए कहता तो कुछ है लेकिन उसका अर्थ कुछ और होता है, यानी कि वो सिंबॉलिक वे में अपनी बात कह जाते हैं। व्यंग्य किसी को या किसी चीज को हास्यास्पद दिखाने, अपने लक्ष्य को शर्मिंदा करने, नम्र करने या बदनाम करने के लिए हंसी उड़ाने की कला होती है बेटा। कोई व्यक्ति है, उसको आप ये दिखा दें कि आप हास्यास्पद हैं, तो आपको देख कर के हंसी आ रही है, या फिर जो कोई आपका टारगेट है उसे शर्मिंदा कर दें आप, या फिर नम्र कर दें उसको, बहुत एरोगेंट हो रहा है उसको आप नम्र बनने के लिए, एक तरह से विनम्र बनने के लिए मजबूर कर दें, या फिर बदनाम करने के लिए हंसी उड़ाएं, ये सभी के सब चीजें व्यंग्य में आती हैं बेटा। एक साहित्यिक विधा के रूप में व्यंग्य सबसे पुरानी विधाओं में से एक है। ये शब्द शास्त्रीय वक्ता क्विंटिलियन द्वारा गढ़ा गया था, जिन्होंने लैटिन शब्द सेटोरा की जड़ का उपयोग किया था, जिसका अर्थ है पूर्ण यानी कि कंप्लीट, और कई रोमन लोग लेनक्स वाक्यांश से परिचित थे। सतुरा, जिसमें फल के मिश्रण का वर्णन वर्णन किया जाता है, फलों का मिश्रण होता है इंग्लिश में सतुरा, और स्पष्ट रूप से प्रारंभिक व्यंग्य की विविध गुणवत्ता को व्यक्त किया गया है। लोग व्यंग्य का इस्तेमाल कई अलग-अलग उद्देश्यों के लिए करते हैं, जैसे कि निराशा है, निर्णय और अवमानना की भावनाओं को व्यक्त करना है तो कई बार व्यंग्य का प्रयोग किया जाता है। लोगों के केवल ये कहने के बजाय कि वे नाराज या क्रोधित हैं, व्यंग्य वक्ताओं को इस बात पर जोर देने की अनुमति देता है कि वे किसी विषय पर स्थिति को लेकर कितने परेशान हैं। लेखक अपनी लेखन में हास्य जोड़ने के लिए भी कई बार व्यंग्य का इस्तेमाल करते हैं। व्यंग्य कितने प्रकार के होते हैं बेटा, ये देखेंगे हम। व्यंग्य के प्रकार होते हैं आत्मनिंदा, जहां पर व्यक्ति जो लेखक होता है वो कहीं ना कहीं अपने ही ऊपर व्यंग्य कर रहा होता है। चिंता, जिसमें कि चिंता जताई जाती है। उदासीनता के व्यंग्य होते हैं, यानी कि आप ऐसे व्यंग्य करके निकल जाते हैं कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन आप अपना देखिए, है ना। विनम्र, जिसमें कि आप विनम्र व्यंग्य करते हैं। अप्रिय व्यंग्य जो कि सामने वाले को पसंद नहीं आता है, और उग्र और उन्मत्त जो व्यंग्य होता है इसमें आप सामने वाले के ऊपर अपना नाराजगी दिखा रहे होते हैं। तो अब हम पढ़ते हैं व्यंग्य अंगद का पांव, जो कि लिखा हुआ है श्रीलाल शुक्ल जी का। तो व्यंग्य का नाम है अंगद का पांव, जो कि आपके BA PROGRAM के semester 4 के Hindi के anya gadya vidhayen में शामिल किया गया है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। श्रीलाल शुक्ल जी कहते हैं, वैसे तो मुझे स्टेशन जाकर लोगों को विदा देने का चलन ना पसंद है, यानी कि पसंद नहीं है कि लोग जाकर के स्टेशन पर लोगों को छोड़ करके आते हैं, पर इस बार मुझे स्टेशन जाना पड़ा और मित्रों को विदा देनी पड़ी। ना पसंद होते हुए भी यानी कि इस बार लेखक को स्टेशन जाना पड़ा और अपने मित्रों को विदा देनी पड़ी। इसके कई कारण थे। पहला तो यही कि वे मित्र थे और मित्रों के सामने सिद्धांत का प्रश्न उठाना ही बेकार होता है, यानी कि जो आपके मित्र हैं उनके सामने आप रूल्स रेगुलेशंस को लेकर के चलें, वो चीज बेकार की होती है, वो पॉसिबल नहीं होती है।
दूसरे, वे आज निश्चय ही पहले दर्जे में सफ़र करने वाले थे, जिसके सामने खड़े होकर रूमाल हिलाना मुझे निहायत दिलचस्प हरकत जान पड़ती है। आज वो लोग पहले दर्जे में, यानी कि रेलगाड़ी के अच्छे दर्जे में जो सफ़र करने वाले थे, अच्छी डिब्बे में ट्रैवल करने वाले थे, इसलिए मुझे वहाँ सामने खड़े होकर के रूमाल हिलाना बड़ी अच्छी और बड़ी इंटरेस्टिंग हरकत लग रहा था, इसलिए मैं चला गया था। इसलिए मैं स्टेशन पहुँचा। मित्र की ओर से भी बहुत से मित्र स्टेशन पर पहुँच गए थे, यानी कि मेरा मित्र जो था, जिसको मैं लेकर के स्टेशन पर गया था, उसकी तरफ़ से भी काफ़ी मित्र स्टेशन पर पहुँच गए थे। उनके विभाग के सब कर्मचारी भी वहीं मौजूद थे। उनके विभाग में जितने कर्मचारी आए थे, वे सब भी वहीं पर आ गए थे। प्लेटफॉर्म पर अच्छी खासी रौनक थी, क्योंकि इतने सारे लोग आ गए एक व्यक्ति को छोड़ने के लिए तो प्लेटफॉर्म पर काफ़ी भीड़ भाड़ हो गई। चारों ओर उत्साह फूटा सा पड़ रहा था, यानी कि लोग जोश से भरे हुए थे। अपने दफ्तर में मित्र जैसे ठीक समय से पहुँचते थे, वैसे ही गाड़ी भी ठीक समय पर आ गई थी। अपने दफ्तर में जो ये मेरे मित्र हैं, वो समय पर पहुँचते थे, ऐसे ही आज यहाँ पर भी गाड़ी सही समय पर आ गई थी। यानी कि जो मित्र हैं, वो ठीक समय पर पहुँचते थे, इसीलिए गाड़ी भी उनकी ठीक समय पर आ गई थी। बाकी ये भी हो सकता है, ये व्यंग्य कर रही हो कि शायद मित्र इनके ठीक समय पर नहीं पहुँचते थे, इसलिए गाड़ी भी ठीक टाइम पर नहीं आई थी। अब उन्होंने स्वामी भक्त माताहतों के हाथों गले में मालाएँ पहनी, सबसे हाथ मिलाया, सबसे दो चार रस्मी बातें कही और फ़र्स्ट क्लास के डिब्बे के इतने नज़दीक खड़े हो गए कि गाड़ी छूटने का खतरा ना रहे। अब जो ये थे हमारे जो कि मित्र थे, जो अपने जो उनके स्वामी भक्त माता थे, यानी कि उनके जो साथ में जो काम करने वाले, उनके नीचे काम करने वाले जो लोग थे, जो स्वामी भक्त थे, उनके हाथों से गले में मालाएँ पहनी और सबसे हाथ मिलाया और दो चार फॉर्मल बातें कही उनके साथ और फ़र्स्ट क्लास के डिब्बे के इतने ज़्यादा पास खड़े हो गए जाकर के कि गाड़ी जैसे ही चले वो फटाफट गाड़ी पकड़ सके ताकि उन्हें गाड़ी छूटने का खतरा ना रहे। गाड़ी छूटने वाली थी, लोगों ने सिग्नल की ओर देखा। वह गिर चुका था, यानी कि सिग्नल डाउन हो चुका था। अब गाड़ी किसी भी टाइम चल सकती थी। अब चूँकि कुछ और करना बाकी न था, इसलिए उन्होंने उन लोगों में से एक आदमी से बातें करनी शुरू की, जो ऊपरी मन से हर काम के आदमी को दावत के लिए बुलाते हैं और जिनकी दावतों को हर आदमी ऊपरी मन से हंसकर टाल दिया करता है। यानी कि अब गाड़ी छूटने वाली थी, सारी फॉर्मेलिटी हो चुकी थी तो अब क्या किया? उन्होंने एक आदमी से बात करनी शुरू की जो कि ऊपरी मन से हर आदमी को, हर काम के आदमी को, हर काम के आदमी को जो उनके काम का व्यक्ति होता है उसको दावत के लिए बुलाते हैं और उनकी दावतों को हर आदमी हंसकर टाल दिया करता है क्योंकि हर व्यक्ति को पता होता है ये कोई दावत नहीं करने वाले हैं। हमारे मित्र भी उनकी दावत टाल चुके थे, इसलिए वे कहने लगे, इस बार आऊँगा तो आपके यहाँ रुकूँगा। इस बार वो कहने लगे कि आपके आऊँगा तो आपके यहाँ रुकूँगा। वे हंसने लगे, कहने लगे, आप ही का घर है, आने की सूचना भेज दीजिएगा। जब उन्होंने कहा, हमारे मित्र ने कि इस बार मैं आऊँगा तो आपके यहाँ रुकूँगा, तो व्यक्ति जो केवल फॉर्मेलिटी करता था बुलाने की, उसने कहा, आप ही का घर है, आने की सूचना भेज दीजिएगा।
तब मित्र बोले कि तकल्लुफ घर वालों से तो किया नहीं जाता, यानी कि आप तो मेरे घर के हैं तो आपके साथ मैं फॉर्मेलिटी क्यों करूँगा? तब वे बोले, जाइए साहब, ऐसा ही घर वाला मानते तो आप बिना एक शाम हमारे गरीब खाने पर रूखा सूखा खाए यूँ ही ना निकल जाते। यानी कि यहाँ पर वो ताना दे रहा है सामने वाला व्यक्ति कि आप ऐसे ही कहते हैं, अगर आप सचमुच मुझे अपने घर वाला मानते तो मेरे घर पर कभी तो आपने एक टाइम खाना खाया होता, आप ऐसे ही ना जा रहे होते। तब मित्र ने कहा कि ऐसी क्या बात है, आप ही का खाता हूँ। तब वे ही ही करने लगे, यानी कि मेरे मित्र ने तब कहा कि मैं जो कुछ खाता हूँ वो सब आपका ही तो है। इस बात पर वे हे हे करने लगे। तभी गाड़ी ने सीटी दे दी और लोग आशापूर्वक सिग्नल की ओर झांकने लगे। यानी कि जैसे ही गाड़ी की सीटी बजी, लोगों ने उम्मीद की से सिग्नल की तरफ देखना शुरू कर दिया कि अब ये गाड़ी चलेगी। मैंने इस बातचीत में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई, क्योंकि मित्र को हमेशा मेरे ही यहाँ आकर रुकना था और हम दोनों इस बात को जानते थे। यानी कि जो व्यक्ति था उससे वो कह रहे थे कि इस बार आऊंगा तो मैं तुम्हारे यहाँ रुकूंगा, लेकिन मित्र भी जानते थे और मैं भी जानता था कि वो फिर से आएंगे तो मेरे ही यहाँ रुकेंगे, इसलिए मैंने इस सारी बातचीत में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। ठीक वैसे ही जैसे मित्र दफ्तर में आते तो समय से थे, पर जाने में हमेशा कुछ देर कर देते थे, वैसे ही समय हो जाने पर भी गाड़ी ने सीटी तो दे दी पर चली नहीं। ठीक ऐसे ही जैसे कि मेरे मित्र जो थे दफ्तर में आते तो टाइम पर थे, लेकिन जाने में हमेशा लेट हो जाया करते थे, ठीक ऐसे ही गाड़ी ने भी सीटी तो दे दी लेकिन चली नहीं। इसलिए फिर रुक रुक कर इन विषयों पर बातें होने लगी कि मित्र को पहुंचते ही सबको चिट्ठी लिखनी चाहिए और इस शहर में उस शहर में अमरूद अच्छे मिलते हैं। यानी कि लोग बताने लगे, उनसे बातें करने लगे कि जब आप पहुंचेंगे तो आप हमें चिट्ठी लिखिएगा और शहर के अमरूद बहुत अच्छे मिलते हैं और साहब आइएगा तो अमरूद जरूर लाएगा और जब आप लौट करके आएंगे तो वहां से अमरूद जरूर लाना। तब पुराने नौकर ने कहा कि नाश्ते दान को बिस्तर के पीछे रख दिया है। तब जो उनका पुराना नौकर है वो बताता है कि नाश्ता जो है आपका नाश्ते का जो डिब्बा है वो उसे मैंने बिस्तर के पीछे रख दिया है। तभी पुराने हेड क्लर्क बोले कि बिस्तर का सिरहाना उधर के बजाय इधर होता तो अच्छा होता, क्योंकि उधर कोयला उड़ कर जाएगा। यानी कि जब वो कहते हैं कि नाश्तेदान को बिस्तर के पीछे रख दिया है, तभी उनका एक पुराना हेड क्लर्क है वो कहता है कि अगर बिस्तर का सिरहाना उधर की बजाय इधर कर दिया जाता तो ज्यादा अच्छा होता, क्योंकि उधर की तरफ से उड़ करके कोयला जाएगा। तब हेड क्लर्क बोले कि नहीं, कोयला उधर नहीं जाएगा, बल्कि उधर से सीनरी अच्छी दिखेगी। तभी हेड क्लर्क ने कहा कि नहीं, बिस्तर सही जगह लगा हुआ है, कोयला नहीं जाएगा उधर, बल्कि उधर से रास्ते में चलते हुए सीनरी अच्छी दिखेगी। तभी कैशियर बाबू आ गए। उन्होंने मित्र को दस रुपए की रेजगारी दे दी। आए और मित्र को दस रुपए की चेंज खुले सिक्के दे दिए। तब मित्र ने खुले आम उनके कंधे को थपथपाया और खुले गले से उन्हें धन्यवाद दिया। तब मित्र जो थे हमारे, उन्होंने उनके कंधे को थपथपाया और उनको धन्यवाद कहा। पर इस सबसे ना तो कुछ होना था ना हुआ, इन सबसे कुछ नहीं होना था।
लोग महीना भर से जानते थे कि मित्र को जाना है, इसलिए मतलब कि सभी बातें पहले ही अकेले में खत्म हो चुकी थी। क्योंकि सभी को मालूम था कि मित्र जाने वाले हैं, इसलिए सभी लोग अपनी अपनी बातें अकेले में कर चुके थे, निपटा चुके थे और सबके सामने वे सभी बातें की जा चुकी थी जो सबके सामने कही जाती हैं। और सबके सामने भी वो बातें होती हैं, यानी कि अकेले की बातें अकेले में खत्म हो चुकी थी और जो सबके सामने कही जानी चाहिए बातें वो सबके सामने कही जा चुकी थी। सामान रखा जा चुका था, टिकट खरीदा ही चुका था, मालाएँ डाली ही जा चुकी थी, हाथ या गले या दोनों मिल ही चुके थे और गाड़ी चलने का नाम तक न लेती। मतलब सारी की सारी फॉर्मेलिटी हो चुकी है, उसके बावजूद गाड़ी नहीं चल रही है। थिएटर में जब हीरो पर वार करने के लिए विलन विलेन खंजर तान कर तिरछा खड़ा हो जाता है, उस वक्त पर्दे की डोरी अटक जाए तो सोचिए क्या होगा। यानी कि जिस वक्त कोई हीरो पर वार करने के लिए विलेन जो है वो खंजर तार कर किसी नाटक में खड़ा हो जाता है, उसी वक्त मान लीजिए कि पर्दे की डोरी अटक जाए तो क्या होगा। कुछ ऐसी ही हालत थी, पर्दा नहीं गिर रहा था, यानी कि ट्रेन चल नहीं रही थी, जो कि मेरे पास करने को कोई बात नहीं रह गई थी, इसलिए मैं मित्र से कुछ दूर जाकर खड़ा हो गया और किसी ऐसे आदमी की तलाश करने लगा जो बराबर बात कर सकता हो। यानी कि मैं ऐसा व्यक्ति तलाशने लगा जो मुझसे बात कर सकता हो, क्योंकि मेरी बातें मित्र से सारी की सारी खत्म हो गई थी। जो ऐसा आदमी नजर में आया उसे मित्र की ओर ठेल भी दिया। जो मुझे ऐसा आदमी नजर आया उसे मैंने अपने मित्र के पास भेज दिया। उसने अपनी हमेशा वाली मुस्कान दिखाते हुए कहा, आपके जाने से यहाँ का क्लब सूना हो जाएगा। उसने अपनी हमेशा जो उसकी मुस्कान रहती है चेहरे पर उसको दिखाते हुए कहा कि आपके जाने से यहाँ जो हमारा क्लब है ये सूना हो जाएगा, आप इस क्लब की रौनक थे तो आपके जाने से क्लब सूना हो जाएगा। मित्र ने हंसकर इस तारीफ से इनकार किया। उसने कहा, पहले ब्राउन साहब के जमाने में टेनिस इसी तरह चली थी, पर अब देखिए क्या होता है। यानी कि वो कहते हैं कि पहले ब्राउन साहब जब यहाँ पर थे तब टेनिस भी इसी प्रकार चली थी इस क्लब में, अब आगे देखिए मेरे जाने के बाद क्या होता है, यानी कि आपके जाने के बाद क्या होता है। तो मित्र बोले, होता क्या है, आप चलाइए। यानी कि मैं चला जाऊंगा तो क्या, आप चलाइए इस क्लब को। तभी वे एकदम नाराज हो गए। तो नक्कर बोले, मैं क्या चला सकता हूँ जनाब, मुझे तो ये लड़के क्लब का सेक्रेटरी ही नहीं होने देना चाहते। यानी कि ये लड़के तो, ये जो लड़के हैं सारे के सारे, यानी कि जो साथ के कर्मचारी हैं, ये तो चाहते ही नहीं है कि मैं इस क्लब का सेक्रेटरी तक बनूं। अब कोई टिकिया चोर सेक्रेटरी हो तभी टेनिस चलेगी, यानी कोई टिकिया चोर आएगा, यानी कि कोई एक तरह से तभी यहाँ पर टेनिस चलेगी। मुझे तो ये निकालने पर आमादा है, ये तो मुझे तो निकालना चाहते हैं। बोलते बोलते वे अकड़ कर खड़े हो गए। मित्र ने हंसकर इस विषय को टाला। मित्र ने जब देखा कि माहौल खराब हो सकता है तो उन्होंने विषय को टाल दिया। उसके बाद उनकी बातों का भी दिवाला पिट गया और बात आई गई हो गई। इसके बाद उनकी बातें भी खत्म हो गई, पर गाड़ी नहीं चली। बातें सारी आई गई हो गई, लेकिन फिर भी गाड़ी नहीं चली।
मित्र कुछ देर तक बेचैनी से सिग्नल की ओर देखते रहे। जो हमारे मित्र थे जिनको मैं छोड़ने गया था, वो कुछ देर तक सिग्नल को देखते रहे बेचैनी के साथ। कुछ लोग प्लेटफॉर्म पर इधर उधर टहलकर पान सिगरेट के इंतज़ाम में लग गए। जब ट्रेन नहीं चल रही थी तो लोग उतरे और अपना पान सिगरेट खरीदने लग गए। कुछ को अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं ने इस कदर बेजार किया कि वे पास के बुक स्टॉल पर अखबार उलटने लगे। कुछ लोग जो थे उन्हें सारी दुनिया की बहुत चिंता थी, वे पास के बुक स्टॉल पर जाकर के वहाँ से किताबों को पलटने लग गए। आगे कुछ के मन में कला, कौशल और ग्रामोद्योगों के प्रति एकदम से प्रेम उत्पन्न हो गया। जब हम देखते हैं, हम खाली होते हैं तो बेटा जो चीज़ें हमें सामने दिख रही होती हैं उनको हम बड़े दिल से देख रहे होते हैं। या कुछ लोग ऐसे थे तो फिर जो कला, कौशल और ग्रामोद्योग के लिए अपना प्रेम दिखाने लगे। वे पास की एक दुकान पर जाकर हैंडीक्राफ्ट के कुछ नमूने देखने लगे। पास में कोई दुकान थी जहाँ हैंडीक्राफ्ट के आइटम्स थे, वो उनको देखने लगे। तब एक पुराना स्थानीय नौकर मित्र के हाथ लग गया। तभी एक पुराना लोकल नौकर था, वो हमारे मित्र के पास आ गया। उसे देखते ही अचानक मित्र के मन में समाज की समाजवादी व्यवस्था के प्रति विश्वास पैदा हो गया। उसे जैसे ही देखा हमारे मित्र ने, उसके मन में समाजवादी व्यवस्था जो थी उसके लिए विश्वास दोबारा से पैदा हो गया। वे हंसकर उसकी प्रशंसा करने लगे, वो हंसे और उसकी तारीफ़ करने लगे। तब वह रोकर अपनी पारिवारिक विपत्तियाँ सुनाने लगा। जब मित्र उसकी प्रशंसा कर रहे थे तो वो जो कर्मचारी था, जो चपरासी था, वो रो करके अपनी विपत्तियाँ कहने लगा। अब मित्र बड़े करुणाजनक भाव से उसकी बातें सुनने लगे। अब क्योंकि वो रो रहा था तो हमारे मित्र भी उसकी बात बड़े दुखी होकर सुनने लगे। तब कुछ टिकट चेकर तेज़ी से आए और सामने से निकल गए। तभी कुछ टिकट चेकर आए और हमारे सामने से बड़ी तेज़ी से निकल गए। मित्र ने उनकी ओर देखा, पर जब तक वे कुछ बात करने की बात तय करें कि वे आगे निकल गए। मित्र उनसे कुछ बात कर पाते उससे पहले ही वो आगे निकल गए। मित्र ने उनकी ओर देखा, हाँ आगे। तब तक एक लंबा सा गार्ड सीटी बजाता हुआ निकला। तभी एक गार्ड आया सीटी बजाता हुआ। हेड क्लर्क ने कहा, सुनिए साहब। पर यह उसने अनसुना कर दिया और सीटी बजाता हुआ आगे बढ़ गया। उसने सुना नहीं, आगे बढ़ गया, पर गाड़ी फिर भी नहीं हिली। इतना सब कुछ होने के बाद भी गाड़ी नहीं हिली। कुछ को परिस्थिति पर दया आ गई और ये मित्र के पास मिनट सिमट आए। कुछ लोगों को ऐसी हालत पर दया आ गई, वो हमारे मित्र के पास सिमट आए। पर घूम घूम कर नए कई लोगों ने कई छोटे छोटे गुट बना लिए और कला के लिए जैसे कला वैसे बात के लिए बातें चल निकली। धीरे धीरे उन सब में बातें चल निकली। एक साहब की निगाह मित्र की फूल मालाओं पर गई। एक साहब खड़े थे, उनकी नज़र हमारे जो मित्र थे उनकी फूल माला पर आ गई। उनकी नज़र फूल माला पर आकर के टिक गई। उनको उसी से प्रेरणा मिली। बोले, गेंदे के फूल भी क्या कमाल पैदा करते हैं, असली फूल मालाएँ तो गेंदे के फूलों की ही बनती हैं। बातचीत की सड़ियल मोटर एक बार जब धक्का खाकर स्टार्ट हो गई तो उसके फटफटाहट फिर क्या पूछना, मतलब एक बार बातचीत की गाड़ी चलू हो चली तो फिर अब चलेगी दोबारा। दूसरे महाशय ने कहा, इंडिया में अभी तो ऐसे जैसे हम बैलगाड़ी के लेवल से ऊपर नहीं उठे वैसे ही फूलों के मामले में गेंदे से ऊपर नहीं उभर पाए। यानी कि दूसरे सज्जन कहते हैं कि हम जैसे गाड़ियों में अब तक हम बैलगाड़ी से ऊपर नहीं जा पाए हैं, वैसे ही फूलों में भी हम गेंदे से ऊपर नहीं जा पाए हैं। गाड़ियों में बैलगाड़ी, मिठाइयों में पेड़ा, फूलों में गेंदा, लीजिए जनाब, यही है अपना इंडियन कल्चर। यानी कि वो हंसकर कह रहे हैं कि गाड़ियों में हमें बैलगाड़ी समझ में आती है, मिठाइयों में पेड़ा समझ में आता है और फूलों में गेंदा हम लोगों की पसंद होती है, यही है हमारा इंडियन कल्चर। इसके जवाब में एक दूसरे साहब ने भीड़ के दूसरे कोने से चीख कर कहा, अंग्रेज चला गया पर अपनी औलाद छोड़ गया। इधर से उन्होंने कहा, जी हाँ, आप जैसा हिंदुस्तानी रह गया पर दिमाग बह गया। इतना कहकर जवाब में आने वाली बात का वार बचाने के लिए वे फिर मित्र की ओर मुखातिब हो गए। इतना कहने के बाद वो वापस ऐसे ही जताया कि जैसे उसकी बात को वापस जवाब सुनना नहीं चाहते हैं, फिर से मित्र की तरफ आ गए और उनसे बात करने लगे और कहने लगे, बताइए साहब, गुलाब की वो वैरायटी निकाली है कि। तभी गार्ड ने फिर सीटी बजा दी और चौंक कर इंजन की ओर देखने लगे। दोबारा से गार्ड ने सीटी बजा दी, वो चौंक करके इंजन की तरफ देखने लगे। इंजन एक नए ढंग से सीसी करने लगा था। इंजन से आज एक नए तरीके से आवाज निकल रही थी। कुछ सेकंड तक ये आवाज आती रही, पर उसके बाद फिर पहले वाली हालत आ गई। ठीक वैसे ही जैसे दफ्तर छोड़ने के पहले मित्र अभी अभी कुर्सी से उठकर भी कोई नया कागज देखते ही फिर से बैठ जाते थे। जैसे दफ्तर में होता था कि कोई व्यक्ति किसी के अपने दफ्तर छोड़ने वाले हैं, कुर्सी छोड़ने वाले हैं, कुर्सी से उठते हैं, तभी देखते हैं कोई नया कागज आ गया, उसे देखते ही वो फिर से बैठ जाते थे। ऐसे ही गाड़ी जो है वो भी उसने एक आवाज निकाली और फिर उसके बाद फिर से नहीं चली। तब उस पुष्प प्रेमी ने अपना व्याख्यान फिर से शुरू किया। अब ये जो पुष्प प्रेमी था, जो फूलों का प्रेम कर जता रहा था, उसने फिर से अपना व्याख्यान शुरू किया। हाँ साहब, तो अंग्रेजों ने गुलाब की वो वो वैरायटी निकाली है कि कमाल हासिल है। यानी कि अंग्रेजों ने इतनी सारी गुलाब की वैरायटी निकाली है कि कमाल कर दिया है। Sunburst, pink pearl, lady Harrington, black prince, वाह कमाल हासिल है। यानी कि इतनी कमाल की वैरायटी निकाली है हम लोगों ने गुलाबों की। और अपने यहाँ, यहाँ तो जनाब वही पुराना टुइया गुलाब लीजिए और खुशबू का नगाड़ा बजाइए। यानी कि हमारे यहाँ तो वही पुराने गुलाब मिलते हैं, वही लीजिए और उसी से खुशबू महसूस कीजिए। बात यहीं पर थी कि इस बार गार्ड ने सीटी बजा दी, बहस थम गई। अब फिर से गार्ड ने सीटी बजा दी, ये बहस थम गई, पर कुछ देर गाड़ी में कोई हरकत नहीं हुई। फिर से गाड़ी में कोई हरकत नहीं हुई, गाड़ी नहीं चली। इसलिए वे दूसरे महाशय भी भीड़ को फाड़कर सामने आ गए। दूसरे महाशय जो थे वो भी फिर से सामने आ गए, अकड़ कर बोले, हाँ साहब, जरा फिर से तो चालू कीजिए, वही पहले का दिमाग वाला मजमून, यानी कि पहले वाला दिमाग जो है उसी तरीके से बात कीजिए, मेरा तो वही दिमाग हिंदुस्तानी ही है, पर आइए आपके दिमाग को भी देख ले, भाई आप मेरे दिमाग को कह रहे थे, आइए देख लेते हैं हिंदुस्तानी दिमाग कैसा होता है। तब मित्र महोदय बड़े जोर से हंसे और बोले, हातिम भाई और सक्सेना साहब में यह हमेशा ही चला करता है। यानी कि हातिम भाई हैं और सक्सेना भाई हैं, उनमें हमेशा ही मजाक चलता रहता है। याद रहेंगे साहब, ये झगड़े भी याद रहेंगे आपको, ये झगड़े भी याद रहेंगे जो हम आपके साथ कर रहे हैं।
इस तरह ये बात भी खत्म हुई। झगड़े को मजबूरन मैदान छोड़ना पड़ा। अब ये जब उन्होंने कह दिया तो झगड़ा वहां पर मजबूरन खत्म करना पड़ा। उधर सिग्नल गिरा हुआ था, सिग्नल गिरा हुआ था, इंजन फिर से सीसी करने लगा था, पर गाड़ी अंगद के पांव से अपनी जगह टिकी पड़ी थी, यानी कि गाड़ी जो थी वो चल नहीं रही थी, बाकी सब कुछ हो रहा था। भीड़ के पिछले हिस्से में दर्शन शास्त्र के एक प्रोफेसर धीरे धीरे किसी मित्र को समझा रहे थे। पीछे की तरफ भीड़ के एक सज्जन थे जो कि दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर थे, अपने मित्र को समझा रहे हैं। जनाब, जिंदगी में तीन बटे चार तो दबाव है, वो एक दर्शन को बोलबाला है, बाकी एक बटे चार अपनी तबीयत की जिंदगी, यानी कि तीन हिस्से तो हमारी दबाव होता है और एक हिस्से हमारी अपनी अपनी तरीके की जिंदगी होती है। देखिए ना, मेरा काम तो एक तख्त से चल जाता है, फिर भी दूसरों के लिए ड्राइंग रूम में सोफे डालने पड़ते हैं। कहते हैं कि देखिए मेरा काम तो एक तख्त से चल जाता है, फिर भी जो लोग आते हैं कमरे में उनके लिए ड्राइंग रूम में सोफे डालने पड़ते हैं। तन ढांकने की एक धोती बहुत काफी है, पर देखिए बाहर जाने के लिए ये सूट पहनना पड़ता है, यही कोएर्शन है। यानी कि कहते हैं ये कोएर्शन है कि हमें अपना शरीर ढकने के लिए एक धोती काफी है, लेकिन फिर भी हम सूट पहनते हैं। यही जिंदगी है। स्वाद खराब होने पर भी दूध छोड़कर कॉफी पीता हूँ, यानी कि स्वाद खराब है लेकिन फिर भी मैं कॉफी पीता हूँ, दूध नहीं पीता हूँ। जासूसी उपन्यास पढ़ने का मन करता है, पर कांट और हीगल पढ़ता हूँ। और जनाब गठिया का मरीज हूँ, पर मित्रों के लिए स्टेशन आकर घंटों खड़ा रहता हूँ। मैं खुद गठिया का मरीज हूँ, लेकिन फिर भी मित्रों के लिए आकर के मैं एक एक घंटे खड़ा रहता हूँ। मैं और उनसे उनके श्रोता दोनों रहस्यपूर्ण ढंग से हंसने लगे। मैं और उनके श्रोता जो थे, जिनके बीच वो बात कर रहे थे, सभी रहस्यपूर्ण ढंग से हंसने लगे और फिर मुझे अपने नजदीक खड़ा पाकर जोर से खुलकर हंसने लगे ताकि मुझे उनकी निश्चलता पर संदेह न हो सके। मैं उनके पास में खड़ा हुआ था, वो जोर जोर से हंसने लगे ताकि मुझे उन पर कोई डाउट ना हो। गाड़ी फिर भी नहीं, इतने पर भी गाड़ी वहीं के वहीं खड़ी हुई थी। अब भीड़ तितर बितर होने लगी थी, यानी कि लोग यहाँ वहां जाने लगे थे और मित्र के मुंह पर एक ऐसी दयनीय मुस्कान आ गई थी जो अपने लड़कों के झूठ बोलते समय, अपनी बीवी से चुरा कर सिनेमा देखते समय या वोट मांगने में भविष्य के वादे करते समय हमारे मुंह पर आ जाती होगी। यानी कि वो कह रहे हैं कि उनके चेहरे पर ऐसी मुस्कान आ गई थी जो लड़कों के मुंह पर जब वो झूठ बोलते हैं तब आ जाती है, या कोई अपनी बीवी से चुरा करके सिनेमा दिखाता है तब उसके चेहरे पर आती है, या फिर भविष्य के वादे करके कोई नेता जब वोट मांगता है उसके चेहरे पर आती है, ऐसी मुस्कान आ गई थी। लगता था कि वे मुस्कुराना तो चाहते हैं पर किसी से आंख नहीं मिलाना चाहते। देख के ऐसा लग रहा था कि वो मुस्कुराना तो चाहते हैं लेकिन किसी से आंख मिलाना नहीं चाहते। तभी अचानक गार्ड ने सीटी दी, झंडी हिलाई, इंजन का भोंपू बजा और गाड़ी चलने को हुई। फिर से गार्ड ने सीटी बजा दी, झंडी हिला दी, फिर से इंजन का भोंपू बजा और लगा कि अब गाड़ी चल देगी।
तभी अचानक हाँ अच्छा हाँ आगे लोगों ने के मित्र से उत्साहपूर्वक हाथ मिलाए। लोगों ने फिर से मेरे मित्र के साथ उत्साह से हाथ मिलाए। फिर मित्र ही डिब्बे में पहुंचकर लोगों से हाथ मिलाने लगे। उसके बाद मेरे मित्र जो थे खुद ही डिब्बे में पहुंच करके सबसे हाथ हिलाने लगे। कुछ लोग रूमाल हिलाने लगे। मैं इसी दृश्य के लिए बेचैन हो रहा था, मतलब मैं यही दृश्य देखना चाहता था। मैंने भी रुमाल निकालना चाहा, पर रुमाल सदा की भांति घर पर ही छूट गया था। मैं हाथ हिलाने लगा, मतलब कि हमेशा मेरा रुमाल घर पर छूट जाता था, तो आज भी मेरा रुमाल घर पर छूट गया था, तो मैं हाथ हिलाने लगा। एक साहब वजन तोल लेने वाली मशीन पर बड़ी देर से अपना वजन ले रहे थे और दूसरों का वजन लेना देख रहे थे। एक सज्जन थे वहां पर जो कि एक मशीन पर अपना वजन ले रहे थे काफी देर से और दूसरों को भी देख रहे थे जब वो अपना वजन वहां पर तोल रहे थे। गार्ड की सीटी सुनते ही वे दौड़कर आए और भीड़ को चीरते हुए मित्र तक पहुंचे। जब उन्होंने गार्ड की सीटी सुनी तो वो दौड़ करके आए और मित्र को चीरते हुए आगे तक पहुंचे। गाड़ी के चलते चलते उन्होंने उत्साह से हाथ मिलाया। उन्होंने मित्र जो मेरे थे उनके साथ बड़े उत्साह के साथ मिला हाथ मिलाया। फिर गाड़ी को निश्चित रूप से चलती हुई पाकर हसरत के साथ बोले, काश कि यह गाड़ी यहीं रह जाती। उसके बाद वह उस गाड़ी को जो चल दी थी उसको देखते हुए फिर से बोले कि काश ये गाड़ी यहीं रह जाती। तो ये है आपका बेटा व्यंग्य था श्री श्रीलाल शुक्ल का अंगद का पांव। इससे जो प्रश्न बनते हैं इनको मैं केवल यहाँ पर बता रही हूँ बेटा। इन प्रश्नों के लिए आपका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, आप लोग उसको भी देखें। जैसे प्रश्न बनेंगे आपके, लेखक श्रीलाल शुक्ल का जीवन परिचय तथा साहित्यिक परिचय दीजिए, बहुत आता है बेटे ये प्रश्न। दूसरा आपका जो संभावित प्रश्न है, अंगद का पैर के व्यंग्य के रूप में समीक्षा कीजिए। तीसरा प्रश्न आ सकता है, अंगद का पैर की मूल संवेदना का वर्णन कीजिए। और चौथा आता है आपका अंगद का पैर का स्तर अपने शब्दों में लिखिए, है ना, आ, सार है बेटा, अंगद के पैर पैर का सार अपने शब्दों में लिखिए। अगला प्रश्न आपका बन सकता है, व्यंग्य के तत्वों के आधार पर अंगद का पांव की समीक्षा कीजिए। तो ये सभी के सभी प्रश्न बेटा हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप इस कहानी को अच्छी तरह से समझ लीजिए। कहीं कुछ डाउट है तो बेटा आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। और चैनल बेटी अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए, क्योंकि आपके इस पाठ का भी जो आपका है अन्य गद्य विधाएं हैं, इसके सारे के सारे पाठों के मैं वीडियो बना रही हूँ। मेरे पास कंटेंट पूरा आ गया है, तो उन सबको आप देखते रहिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी आने वाली परीक्षाओं के लिए जिनके लिए मैं वीडियो बना रही हूँ बेटा, उनके लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत। बेटा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और परीक्षाओं के लिए एक बार फिर से बहुत सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।